नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं द News आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। आपको मैंने पहले भी विस्तार से बताया है, आज बड़ी खबर सामने आ रही है Karnataka कांग्रेस से जुड़ी हुई। आपको बता दें, Karnataka कांग्रेस में जिस तरीके से केंद्र ने रोक लगा दिया FCI के द्वारा मुफ्त चावल देने से, उससे कांग्रेस सरकार में पूरी तिलमिलाहट दिखाई दे रही है। आज जगह जगह पर BJP मुख्यालय पर कांग्रेस ने प्रदर्शन किया और आपको बता दें कि कांग्रेस का ये धरना प्रदर्शन पहले से तय था। अब जरा सुनिए प्रियांक खड़गे ने क्या कहा, सिद्धारमैया ने क्या कहा और DK shivkumar ने क्या कहा। सबसे पहले आपको ले चलते हैं सिद्धारमैया के पास। यहां Karnataka कांग्रेस को जो चावल नहीं दे रही है केंद्र सरकार, जबकि केंद्र सरकार ने बोला कि ये बैठक में पहले से ही तय था, चुनाव से पहले ही ये बैठक हुई थी और जिस तरीके से जनता भी कह रही है कि अगर आपको मुफ्त चावल देना है तो आप अपने स्टॉक से दीजिए, जबकि लगातार कांग्रेस सरकार कह रही है कि हम चावल खरीद लेंगे। हालांकि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से congress party को झटका लगा है, चावल नहीं मिला, लेकिन आपको बता दें यहां कहा जा रहा है लगातार congress party ये बातें दिखा रही है कि भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार यहां गरीब विरोधी है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। आपको आज बता दूं कि सिद्धारमैया ने क्या कहा। देखिए, प्रियांक खड़गे ने, सिद्धारमैया ने और DK shivkumar लगातार केंद्र सरकार पर आरोप लगा रहे हैं। सिद्धारमैया ने कहा कि Food Corporation of India wrote a letter to us saying that they have agreed to supply rice to our state. On 14th June, we got another letter stating that we can't supply rice and wheat. And, uh, what does it mean? Why they have agreed if there was no stock in FCI? They are doing hate politics. This is anti-poor Karnataka CM Siddaramaiah. मतलब ये जनता विरोधी नहीं, ये गरीब विरोधी सरकार है। यहाँ केंद्र को गरीब विरोधी दिखाने की कोशिश की जा रही है, जबकि ऐसी कोई बात नहीं है। बैठक में पहले से ही तय हुआ कि खाद्य संस्थानों को सुरक्षा देने के लिए, स्टॉक को बचाने के लिए केंद्र ने ये बड़ा फैसला लिया है। आगे जरा सुनिए, यही नहीं, Karnataka कांग्रेस जब अपने दावों से फेल हो गई है तो नए नए हथकंडे अपना रही है। लगातार उनके मंत्री जो हैं केंद्र सरकार को गलत ठहराने की पुरजोर कोशिश कर रहे हैं। देखिए DK shivkumar उप मुख्यमंत्री जी क्या कह रहे हैं, जरा सुनिए। We have spoken to Punjab, Chhattisgarh and other neighbouring states. We are going to buy grain from them. I request the central government not to do politics. You are not giving your rice. It is farmers' rice. We don't want free rice from anyone. Karnataka government is capable of buying it. DK shivkumar ने कहा है हमें फ्री चावल नहीं चाहिए, तो फिर क्यों बार-बार केंद्र से यह आग्रह किया जा रहा है Karnataka कांग्रेस के द्वारा? Karnataka कांग्रेस में यह खलबली मची है कि चावल की आपूर्ति कहां से हो। आपको बता दें वहां जनता विरोध कर रही है, भारतीय जनता पार्टी विरोध कर रही है। मुफ्त चावल कहां है? आपने दावों में ये लिख दिया, ये बोल दिया गरीबों को 10 किलो अनाज मुफ्त मिलेगा, लेकिन आज जब Karnataka कांग्रेस की सरकार बहुमत से चुनकर आ गई है तो यहां पर बेपर्दा होने की पूरी कोशिश यहां दिखाई दे रही है। और आपको मैं ये भी बता दूं, बेपर्दा ही नहीं, Karnataka कांग्रेस बुरी घिरी।
पांच वादों में से एक भी वादे इनके जमीनी स्तर पर जिनका क्रियान्वयन नहीं हुआ है। आगे मैं आपको बता दूं, प्रियांक खड़गे अभी क्या कह रहे हैं केंद्र के खिलाफ कांग्रेस का प्रदर्शन में प्रियांक खड़गे ने बोला, BJP के नेतृत्व वाली सरकार हमसे बदला ले रही है। देखिए, इनको अब लग रहा है कि बदला लिया जा रहा है। यहां पर लगातार ये बातें Karnataka कांग्रेस की तरफ से आ रही है कि ऐसा लग रहा है कि बदला लिया जा रहा है। प्रियांक खड़गे ने बोला कि BJP के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार बदला ले रही है, Karnataka के लोगों ने BJP को वोट नहीं दिया, इसलिए उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार हमें भारतीय खाद्य नियम से चावल नहीं खरीदने दे रही है। 12 जून को इस पर सहमति जताई गई थी और 13 जून को एक नई अधिसूचना जारी की जिसमें Karnataka सरकार चावल नहीं खरीद सकती और व्यापारियों को इकतीस सौ रुपए प्रति क्विंटल पर चावल दे दिया गया। मैं आपको एक बात बता देती हूं, देखिए Karnataka कांग्रेस यहां अपने दावों से फेल हो रही है। भारतीय जनता पार्टी के सांसद ने भी कहा, tejasvi surya जहां पर दक्षिण बेंगलोर से वो सांसद हैं, उन्होंने भी कह दिया कि ऐसी कोई बात नहीं है। चुनाव से पहले ही ये मीटिंग हुई थी जहां पर तय हुआ था कि हम जो है वहां पर स्टॉक बचाने के लिए काम कर रहे हैं। Karnataka कांग्रेस जब अपने दावे नहीं पूरे कर पा रही है तो केंद्र पर ठिकरा फोड़ रही है, जो कि सारे राज्य सरकार यही करते हैं, केंद्र पर ठिकरा फोड़ते हैं। वहां पश्चिम बंगाल में भी कुछ होता है तो केंद्र पर ठिकरा फोड़ देती है ममता बनर्जी। यहाँ राज्य सरकारों के फंड खाली हैं, लेकिन खोखले वादे करके जनता को बेवकूफ बनाए जाने का काम यहां पर सरकार कर रही है। आगे आपको बता दें कि लगातार Karnataka कांग्रेस इस बात से घिर रही है, वहां भारतीय जनता पार्टी का प्रदर्शन हो रहा है। और आपको बता दें कि पूर्व मुख्यमंत्री Basavaraj Bommai, आर अशोक ने और आर अशोक ने मंगलवार को बेंगलोर में Karnataka सरकार के खिलाफ अपना विरोध प्रदर्शन किया, मीडिया को संबोधन दिया है। Anna Bhagya योजना को लागू करने के लिए, चावल जारी करने से इनकार करने के लिए, केंद्र के खिलाफ कांग्रेस के प्रदर्शन का मुकाबला करने के लिए भाजपा के विरोध की कहीं ना कहीं योजना बनाई गई थी। मतलब देखिए, वहां Karnataka कांग्रेस भी भाजपा के खिलाफ विरोध कर रही है और इधर कहीं ना कहीं लगातार जिस तरीके से BJP भी Karnataka कांग्रेस को लेकर विरोध कर रही है, लगातार केंद्र पर ठिकरा फोड़ रही है। Karnataka कांग्रेस पूरी तरीके से बेपर्दा हो चुकी है, दावे पूरे नहीं कर पा रही। आपको बता दें, फ्री बसों को लेकर भी वहां पर Karnataka में माहौल खराब दिखा। इसके साथ ही प्रत्येक महिला को 2000 देने का वादा, उसमें से भी ये बातें Karnataka कांग्रेस ने तय नहीं की किसको देना है, सास को देना है या बहू को देना है, इस बात पर भी विवाद छिड़ा। इसके साथ आपको बता दें, Karnataka कांग्रेस ने जो अलग-अलग वादे किए थे वो भी जमीनी स्तर पर पूरे होते दिखाई नहीं दे रहे हैं। लेकिन अगर ये 10 किलो अनाज यहां नहीं देंगे तो वहां जनता सड़कों पर उतरेगी और ऐसा आक्रोश अभी से ही देखने को मिल रहा है। आगे आपको ले चलते हैं, यहां पर जो स्टॉक की वजह से Karnataka कांग्रेस यहां बुरी घिरी, कहा जा रहा है कि इनको छत्तीसगढ़ से चावल खरीदना महंगा पड़ रहा है। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार है और देखिए कल ऐसी बयानबाजी कांग्रेस की आई थी कि काफी महंगा चावल है और हम छत्तीसगढ़ अफोर्ड नहीं कर सकते। जब यहां पर विज्ञापन देने में congress party बखूबी अपने आप को दिखाती है तो यहां गरीबों को मुफ्त अनाज क्यों नहीं? आज इनको चावल महंगा लग रहा है और कहा कि अगर हम FCI के द्वारा चावल लेते तो हमें सस्ता पड़ता, लेकिन यहां पर चावल महंगा है। छत्तीसगढ़ सरकार से अगर हम चावल लेते हैं तो कहीं ना कहीं यहां भी Karnataka कांग्रेस को भारी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। आपको बता दें कि वहां पर क्या कहा जा रहा है कि आप गरीबों को चार या पांच किलो अनाज दे दीजिए, अगर ऐसा भी होगा तो वहां जनता सड़कों पर उतरेगी। यानी हर हाल में Karnataka कांग्रेस घिर चुकी है, विवादों में आ चुकी है, भारतीय जनता पार्टी भी प्रोटेस्ट कर रही है और आज Karnataka कांग्रेस ने मुख्यालयों में प्रोटेस्ट किया है। लगातार सिद्धारमैया, DK shivkumar और प्रियांक खड़गे भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार को घेरने की कोशिश कर रहे हैं और ये लिख रहे हैं बदले की राजनीति है और ये गलत राजनीति केंद्र कर रही है, जबकि केंद्र ने बैठक में पहले ही तय कर लिया था स्टॉक को बचाया जाना है, इसलिए ये फैसला लिया गया। तो आपको पूरे विस्तार से मैंने बता दिया है किस तरीके से Karnataka कांग्रेस जब फंस गई है तो केंद्र पर आरोप जड़ रही है। अब आपकी जो भी राय है आप जरूर कमेंट करके बताइए। बहुत शुक्रिया द News से जुड़ने के लिए।